आज आमी class 12 physics course chapter 2 माँ वाको periodic motion को बारे माँ डिसकास करशूं यो periodic motion माचे चिलायबास माँ केके include बागो सा बने यह टोपिक्स है पासवडा टोपिक्स है इस आर्धा included topic in periodic motion एश माँचे आमी equation of simple harmonic motion को बारे माँ डिसकास करशूं यो वीडियो माँ आमी सिम्पल आर्मोनिक मोशन को एक्वेशन मा जाने बंदा गारी एक जोड़ा टर्मिनोलोजी को बारे मा बुछों फर्स्ट माने छके पिरोडिक मोशन, पिरोडिक मोशन मने को क्यो हो बने अब इसको मीनिंग जी क्यो हो बने जस्ते माइले फरेन एक्जामपल ले इस इस स्वन, स्वन को औरी पर क्ये रिवल्वर्वर्श वन्दा है प्लानेट्स रिवल्वर्वर्श सपोज इस अर्थ यहां देकि रिवल्वर्वलुशन इस्टारटम करेवा फैर यह प्ऐंट मा उन्ना यह पर्तिकलर टाम नाहोचाँः सपोज धृट टायम इस ती, इनलाओ यह टायम पीरोड भने बांजो अब अब अर्थ ले sun को ओरी परी revolution मा रेला काई पुगो यो point मा आई पुगियो ए देखी start गरे थियो फेरी काई पुगियो m आई पुगियो फेरी और को चुट्टी पनी revolve गर शा sun को ए रावंड मा त्यों वहने को क्यो repetition of motion बाए तरह यो repetition of motion मा यो और्थ ले यो sun को revolve गर दाखेरी औरी परी revolve गर दाखेरी same time period लाँचा है क्यों वहने क्योंचा again time period is t एस्टो खालको motion जस्माचे repeat उन्चा motion और एक पुएंट देखी और को पुएंट मा आउनका लागी equal time लाग्छा है एस्टो खालको motion लाए मचा आमी periodic motion अब और को एक्जामपल ली दाखेरी योटा वेपको एक्जामपल ली में फरेने एक्जामपल वेपको प्रोपागेशन एसरी ली जुने आमी एता पड़ि ओमेगा टी एता पड़िके displacement y लेंचो एसरी यो पुएंट बड़ा वेप स्टार्ड वायो एँड के वायोले आपसाइकल निया गॉम्लेट गवर। कुने पनि ओवायो योटा complete period बलाऊना को लागी time period लागशा t यो पुएंट थेके स्टार्ट गरे राले यो पुएंट समापूएंट कोती लागशा time period टी लाग्या जा एगेंड यो एपता फेरी कन्टीनीू शा अब फेरी यो पुएंट बड़ा यो प्युइंट मां पूग्नको लागी, इस प्युइंट मां reached कर नेको लागी, फेरी time period कतील लाँच, t time period लाँच, यहां नू तो motion repeat बायो क्या, यो wave को motion pressure dov यहां पूगेगो थे, फेरी यहां पठचाइबको का फूगे यहां पूगे उन्ध, भनेको motion repeat बा याँ देखी याँ समल लाए उटा आमी complete period बांचो complete period अब और को period मा थेरी और को complete period मा यो ओएबले similar time लाऊचा बनेको t t यो period complete गरना पने t time लाऊचा और को next period complete गरना पने same time लाऊचा बिंदा बिंदे time लाए बांचे that is not called periodic motion त्योजे periodic motion हुँदे न फेरी equal time लाऊचा complete period ट्रावल गरना को लागे यो पने और को एग्जामपलो के periodic motion को आमी एग्जामपल को क्रम मा और को एग्जामपल है the periodic motion को sound wave प्रपागेट गाशा न एक ठामबड और को ठाव मा that is longitudinal wave क्यों चावने पाटि ओएब ट्रावल वो sound wave ट्रावल वो क्यों मीडियम मा ग्यास मा मानो बने बची यो ग्यास पार्टिकल अरू जुन जुन ओएब मा पर्षा त्याको ग्यास पार्टिकल अरू क्ये गर्षा बने एता तीरा wave कुद्धै शा बने this is the direction of wave 搅श सा बने एक को प्यालल मा पार्टिकल सरू अगाडी पचाड़ी कि गर्षा है क्यें सेखोको गर्षा ब सिशा बाइब्रेट हैं चल्ट में होता उर्यीत येफोर्ट में आउं सा अनि येता दिर्लत आयु आहसा और फेर येवा 2nd4th प्रियोडिक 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 प् Simple harmonic motion मने क्यो? It is a kind of periodic motion. त्यो periodic motion जे कस्तोर हाल परियोडिक motion मने? In which the acceleration of vibrating particle at any time is directly proportional to the displacement at that time. And is always directed towards the equilibrium position or mean position. यो definition ले बनना खजीको क्यो? अब यूटा Simple harmonic motion को example ले बाचे यो clear भाई आलचार. Simple harmonic motion को यूटा मैं ले रामड़ एक्जाम्पल ले चुँए? This is quail spring. यो spring छा. यो spring मा अईले क्ये बने जुन्दया चाहिए? अब मैं ले क्ये गर्दे बने? यो spring मा यूटा mass राखे. This is mass. अब क्ये गर्ये बने? यो mass राखी सके बची. मैं ले यूलाए क्ये गर्दे? फोर्स गर्दे. यो mass राखे ताने रा. या देखी ताने रानी. मैं ले का पुर्याए बने? यो mass राखे बने? मानो यो position मा पुर्याए. spring तो तानकी राखे बने? यो mass राखे ताने रा या पुर्याए. या पुर्याए रा मिले छोड़ देग्या? या पुर्याए रा छोड़े बची क्ये उन्च? यो spring mass system मा बने? अब, this is the mean position. यो mean position. यो mi-position मा पुर्याए बने? माथि जांच, फिरी यो mean position मा आउछ. फिरी त технолог आऊच, फिरी जो mean position माल पुर्याए. ए इस को के होंच, vibration S वहंच ताल माथि accurate oscillation क्ये होंच? त्ल माथि out about this mean position. यो,एशोड़ी क्या पुर्याए ? मातिक पुख शा फेरी तला आउश या आउश मैं फेरी मुनि जान चा एद्धी टाइप रण आउ आउने य mismo is τाइप अलेक्यों सिंपल और न को सिंपल पहए्पुकसाल्च luggage अरें is आप सिंपल प्र हो सुन अलेक घ्धी के उनुपर सब्छुी गार बाएरी एक्सलेरेशन ऑब यौज युई जुण माज यौ त्लमाधी गर्थे जुए बने माची यौ बाइबरेटिंग पार्टिकल ौद यौद यौ एशको एक्सलेरेशन शूट भी डायेक्लि प्रपोस्नल टू displacement displacement अब आ जुभानाव गीं या देखा घिल jest बगाती ओग थे यो है यादिखी मारी और जानाओं और यो याद ही मुझेट इयाधी मुझी बेखा दौ kap पॉसको याद आंक देंता ये सम उनता का इंड अफ बेलो सिटी उन्चा का राय विज चैंजि की थी विज भी को रिटाइना लिगया सिम्पल आर्मोनिक मोशन होना को लागी यो रिलेशन होल्ड होने इवार्षा इट मीन्स A is equal to kx अब यो प्रपोपोशनल्टी साइन को अटाउना को लागी मैंले प्रपोशनल्टी कॉंस्टेंट आल देन्थ या यो साइन अट आमनाला कॉंस्टेंट आल दे क्ये अब या क्ये सबने निगुरा यो पार्टीकल को एक्सलेरेशन अल्वाइज डाइरेक्टेट टुवार्ष के उन्छा मीन पोजिशन येशको मीनिंग क्यो हो बने यो स्प्रिंग यéo यहानी पुर्याँ तोड भू दाбशत कहिक हैं त nut या क्यो को दाइरेक्टेट तो अग्ष Corn आलेक्षन यो स्प्रिंग य sides येस्प्रिंग येशच येण क्योंनला की कौता तोडिशा मातुईट नांव एक्सलेरेसी कश्यां यसको एक्स्टैरेसन को डाइक्शन अपोजीट भोड़े इससे से कऊछलेसे साफ्ची स्टैर्सले डीकलेस जестоीशलेससलेरेसन दाइरेक्शन एक्स्टैरेसन येरा गीता है डिस्प्लेस्मेंट को डाइरेक्शन अपोजटी भाइशागेवाची, we need to give negative side, a is equal to minus kx. यो भनेको simple harmonic motion को general equation दो, यह a is equal to minus kx. अब यो relation राखे राखे रा, आमी निक्के कुरा R को derive गर्षाँ, निक्के कुरा R भुष नेखोसिस गर्षाँ, through this equation a is equal to minus kx. अब आमी के गाशो मने, एउटा circle लाई लियेरा, characteristics of simple harmonic motion लाई describe गर्षाँ, simple harmonic motion को characteristics अरू पस्तो गर्षाँ, तो यह रचो आमी ए circle लाई reference लियेरा, अब आमी simple harmonic motion को characteristics यह रचो, characteristics of simple harmonic motion, यह characteristics बड़ाचे के के निकाल चो मने, पार्टिकल बाईब्रेट हुधाको, एशको equation कस्तो हुँँच, एशको velocity कती हुँँच, एशको time period कती हुँँच, एशको frequency कती हुँच, एशता कुरा आरूचे, आमी के में हैर्चो, पार्टिकल दो बाईब्रेट हुँच, वह back and forth, यान एरा पार्टिकल चो बाईब्रेट कस्तो हुँच, एक चोट यह उला, और फेरी mean position में हुँच, फेरी mean position में हुच, फेरी उता जानच, और यो के हुँच, repeat हुँच, यो motion के हुँच, repeat हुँच, वहनेको, यह उटा position स्टार्ट गर्रा, फेरी तेई position में हारा के हुँच, end हुँच, यह उता complete period हुँच, एसलाए आमी circle को reference बड़ा बनी, explain गरना सक्चू, taking circle as reference, circle लाए आमी reference लेरा के गरना सक्चू, यह डिस्क्राइब गरना सक्चू, how, याने रहारनू, यो circle मा, यो circle च, यो center बो, मानो यो पार्टिकल, यो पार्टिकल ए बनने ठावं बड़ा इनना स्टार्ट गर्यो, इस्टार्ट गर्यो, फेरी ए बनने पोईंट में आई पुग्यो, and it takes time t, यहले time कती लायो, t लायो, फेरी ए मा आई पुग्यो थो नि, फेरी यो ए बड़ा गुमना सुरू गर्यो, continuously गुमन अब यो पिरियोडिक मोशन रो, simple harmonic motion is also a kind of periodic motion, अब पिरियोडिक मोशन यो हार्मोनिक मोशन ला explain करना को लागी, आम यो बड़ा स्टार्कल लाए रिफ्रेंस लेगो चा, क्ये बहुग्यो यो पार्टिकल निया देखी, ना स्टार्ट गर्यो, कां पुग्यो, P मा पुग्य यो a time t, यो small time t मा क्ये पुग्ये बने, यो a बड़ा पार्टिकल स्टार्ट गर्योक्तो बाइब्रेट निया क्या पुग्यो, P मा पुग्यो, P मा पुग्यी सके बाची, एशको displacement कती चा येरू, एशको displacement येर ना लाई, मैं ले या बडिकल येकटा येसर रेडियस थाने, एशको displacement कासर येरें चा बने, यो point देखी, यो axis, यो axis समको distance बने को, एशको क्यो displacement हो, displacement L ये बन्चो Y, यो क्यो displacement हो, और यो P बने पुग्यों पुग्यों याने रा एंगल येले कथी सब्स्टे ये बनाया ये थीटा बनाया अरे, अब क्ये उने बने यो ओ लेख दे माईले, A, B, यान देखी, उटा ताने ये यान C, आब क्ये उने बने बने, इस एंगल थीटा, ये एंगल थीटा बने, ये एंगल बने थीटा होंचा, ओ, P देखी, B समा displacement हो, बने, C देखी, O समा पन क्यों, displacement हो, इक्वाल होंचा, अन्त, P देखी, B रा, C देखी, O, जस्ट ये बनाया उने कूरा मत्रे, O, construction को कूरा बायो, अब क्ये बने बने, ये थीटा को बेलू कती होंचा, ता, मानो, ये बने, पोईंट वड़ा, इस्टार्ट गरेगो, पार्टिकल के गरना लाए, ब एंगुलर बेलोशेटी कृथीले गोमधे शो, O, मेगाले गोमधे शा, ये प बने, पोईंट मा, कथी time मा, पूए गो, टी टा ये पूडेगो, बने, एंगुलर डिस्पलेस्मेंट होंद ज थीटा बने गो, इसंगुलर डिस्पलेस्मेंट बीकॉमज अइंगुलर da displacement कथी होंचा theta is equal to omega t होंचा की अंगुलर बेलोशिटी omega मनेंगो कि होंचा angular displacement by time होंचा माने बची थीटा is equal to omega t होंचा in this case particle घुम्दे घुम्दे जाधा खेरी vibrate अथा उसिलेट गरदे जाधा खेरी मानव की यो point मा पूगयो यो कि यो बाटिकल यो option यो center देखे खी छेको line यो मानव की यो d बन्य d बन्ये point मा पूगयो d बन्ये point मा पूगदा घरी यो displacement यारो दता डिस्प्लेस्मेंट मत बड़दे बड़दे गो के हुने रहा है दी मां मैक्सिमा उने रहा है बने को OD is maximum displacement of the particle OD is maximum displacement displacement of particle maximum displacement displacement of particle like I am a K वांचो amplitude वांचों है amplitude बांचो यहला capital A एले D represent करने maximum displacement ला आमिले क्ये बांदू capital A बांदू which is OD O देखी D सम्मा रा O देखी P सम्मा क्यों हों इक्वाल होंचा that is radius of circle OD is equal to OP क्यों radius of circle हो so OP is equal to बनी कती हुने रहीछा A हुने रहीछा किना कि OD रा OP दा क्येछा equal छा Now simply आमी क्ये गर्शो मने यो triangle मा आने N triangle POC N triangle POC POC बने triangle मा sin theta को value कती हुन्चा sin theta बने को P by H P is O C O C is P O C divided by H बने को कती हुन्चा OP sin theta is equal to O C O देखी C सम्माने को displacement of the particle at point P point P मा पुगदा खेरीको displacement कती हो Y O C divided by OP OP बने कच्छा A maximum amplitude A this implies क्ये उने रहीछा बने Y is equal to A sin theta Y is equal to K by A sin theta displacement is equal to amplitude sin theta ये लाली फर्दर मोर क्यालबर कर्दा Y is equal to A sin theta बने कच्छा omega T theta means omega T A sin omega T this is the relation for displacement of the particle in simple harmonic motion when we take circle as reference circle लाई reference लिदा हेरी के उने रहीछ Y is equal to A sin omega T अने रहीछ which is general equation ये equation लाई आमले graph मा plot गरदा हेरी कस्तो किसम को graph बन जावने Y is equal to A sin omega T आमे एक्स एक्सिस्मा omega T लाई राखूं X एक्सिस्मा कदिला राखूं omega T लाखूं अने Y एक्सिस्मा ये y displacement लाई राखूं एक्सिस्मा राखूं जाने शुरु मा एमा उदा हेरी एरुदा displacement 0, y को व्यालो कती हुँँच एमा उदा, 0 हुँच आन्ज, a मा उदा कती भो 0, अब एंगल लाइ बढ़ाव जानू, एंगल लाइ बिस्तारे बढ़ाव जा जा खेरी, क्यो उने भो displacement वने विस्तारी बढ़ने भो, विस्तारी बढ यो 90 degree, πy2 हुँच, ठीटा को बने को क्यो, omega t को व्यालू पती हुँच, omega t को व्यालू आन्टी लिए बने को, πy2, अब फिरी, omega t को व्यालू 90 बड़ा बढ़ाव बढ़दे को आए पचि, क्ये उने भो, y को व्यालू था, गर्दे गर्दे हुच, y को व्यालू गर्दे उनेगो का ओनेगो हो यह पुइंट मा आए वसी यह पॉइंट मा आढआ हा अखेर कथी हँचा 180 डीटिगर हुणचा 90 अब फेरी पाई बड़ा तब एंगल बड़ावधे बड़ावधेलान। यां पुगदा खेरी यह वनेगो एंगल बड़ादे गयो displacement नेगेटिव माँ देगो गड़देगो अन्नि फेरी यह पुगदे बची यह वनेगो 3pi by 2 यह वनेगो 3pi by 2 ओरी यहां पुगदा खेरी केमने वो फेरी एमलिचूट केमने वो मैक्सिमम उने वो डिस्प्यमेंड़ बटी तीन नेगेटिव ब्याल्य यह केमा होँछा नेगेटिव मा होँछा थाश्डु अब शारी यहां सम्मा आई पुग्ण टाइम कती लाग्छा, capital T लाग्छा, which is known as time period. S like A बांचाओ, time period बांचाओ. अब फेरी A देखी start गरे रा, गुम्दे, गुम्दे, आम धा, फेरी क्या आई पुगिन छा? A में आई पुगिन छा. बांचाओ, अब फेरी यो पुग्ण देखी, यो पुग्ण लाई फेरी same time लाग्छा, that is capital T, same time period. यहां देखी या पुग्ण रा, यहां देखी या पुग्ण सम्म टाइम पिरोड लाग्णू पर्छा, अधर वाई जेजला, आमी periodic motion बहन देना हो. अब यहां के हो हाने, यह चानी, यह वानेको ओड लाइन, ओड लाइन, यह 45, 2 पुग्दा खेरी, के होने रई रही सा, maximum displacement होने रही सा. maximum displacement, maximum displacement होनेको y को गयाल्यू, maximum displacement हो के मन्छा, हामी amplitude बहन जो. यहां देखी यहां समा को जो डिस्टेंस यह लाए बांचो एम्प्लीचुट यहां ए उन्छा पोजेट्री म्या के उन्छा नेगेटिब उन्छा यहां बहया सिम्प्ली आमले सिम्पल आर्मनिक मोशन मा डिस्ट पार्टिकल को डिस्टेंस्मेंट राई रहाई शाने रहाई एरेको that is a sin omega t अन्य आमले दुछा केस पनी यहां को यहां y maximum omega t यह sin omega t बहाई को 1 भगेवे ला sin omega t is equal to 1 भाय बने y is equal to a उंच which is maximum displacement sin omega t is equal to 0 y is equal to 0 उंच which is minimum displacement ये शरी आमी एरना सक्षो simple harmonic motion लाई अब further terminology आमी निकाल्छो these are the characteristics of simple harmonic motion अब या क्या आया बने first number मा we have calculated the displacement sin omega t अब आमी नेक्स्ट काम क्यो वा ने आमी calculate गर्शो velocity velocity of vibrating particle velocity of particle at any instant of time t यो t वनने time मा p मा फूगे गो थियो अब यो p वनने point मा आमी क्ये गर्शो velocity को थियो उंच particle को describe गर्शो अथा वा find out गर्शो velocity वा ने को क्यो velocity is displacement by time by dt तप आईले यो displacement लाईचे time को respect मा derivative गर्णू वानी क्ये उंच आमीरो velocity आउने भायो simply अब डेरिबेटिव आफ a sin omega t divided by dt गर्णू क्ये उने भो a cos कती आउने भो omega t आउने भो अने अग आडि क्ये बनी उंच omega बनी उंच अब यो वाने को a omega कती उने भो cos omega t उने भो sin omega t बने कती आउन्छा sin omega t बने को आउन्छा y by a कती आउन्छा y by a को स्क्वेर भो since sin omega t is y by a ते भारा आमी sin square omega t लाई y by a को स्क्वेर लेकना पाईयो this is equal to a omega root over a square minus y square कती उने भो a square उने भो LCMD दाखेरी अब a omega by a यो a square minus q root over a square minus y square a a cancel then we get the velocity velocity को value कती आयो velocity is equal to omega root over a square minus y square this is the value of velocity at any instant of time t velocity को value तो आयो omega root over a square minus y square अब a particle को velocity कुण ठाउम मैक्सिमम मुणच 0 बाने भाची क्ये उने भो velocity is equal to omega root over y square minus 0 square is equal to a omega यो बाने कती आयोंच a omega आयोंच velocity को value अब अरको condition एरू second condition मा when y is equal to a a को value sorry y को value minimum कती खेरा हुँच 0 दा y को value maximum कती खेरा हुँच यो condition मा d र यो 3 point मा क्ये हुँँच displacement maximum हुँच that is amplitude a y is equal to a displacement maximum हुँच velocity is equal to omega root over a square minus a square कती आयोंच 0 बाने भाची velocity is maximum at point a and e velocity काने रा maximum हुँच at that point velocity is maximum b is equal to a omega यानी जाँच y र एम्प्लिशुट को value same हुँच that is point at point d and at this point velocity को value minimum that is 0 यह सरे आमी maximum मिनिमम velocity एर चो आमरो पालो acceleration निकालने कती उँच acceleration को value velocity आयो अब थर्ड नमर मा आमी के गर जा acceleration 8.p अथाबा at time t कती उँच पार्टिकल को एक्सलेरेशन एर दाखेरी acceleration मनेगो क्योँ rate of change of velocity हो d by कती dt हो आमरो velocity कती आगोच a omega cos omega t यह आगोदी a omega cos omega t y कती dt velocity अगाड़ी निकाले गरोँ यो रिलेशन बनच a omega cos omega t कि बनच अब अब s को derivative करने परो with respect to time क्योंने वो a omega cos omega t को derivative minus sin omega t मने को omega t को बनच derivative लिनुबर्स कती omega मने को a omega square minus sin omega t y a sin omega t बने को y y is equal to a sin omega t a sin omega t बने को y minus w square y acceleration मने को minus omega square y लग s ले चे खासमा simple harmonic motion equation a is equal to minus omega square y omega बने को simple harmonic motion बने को बने को बने को angular velocity this is always constant angular velocity constant बने को a is directly proportional to y a is directly proportional to y this omega square is being constant so a is directly proportional to y this is the requirement for what requirement for simple harmonic motion simple harmonic motion requirement acceleration should always be directly proportional to displacement a is directly proportional to displacement अब बुजने कुरा s लाइमा अली कथी बड़ा आरा लेक्षू किये बड़ा लेक्षू बने को d by dt velocity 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 is again d y by dt velocity लेक्षू d y by dt acceleration is equal to d square y by dt square double derivative of displacement with respect to time acceleration value minus omega square y minus omega square y is equal to d square y by dt square या बड़ा d square y by dt square plus omega square y is equal to 0 this equation is known as equation of simple harmonic motion simply right this is how we can derive equation of simple harmonic motion the the the